हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है Tanya fashion art YouTube channel पर। मैं दीपिका कुशवाहा आज आपको बहुत सुंदर सा मैं हैंडबैग बनाना बताऊंगी। तो ये देखो, दो पीस मैंने रेडी किए हैं, मैंने फॉर्म सीट लगाई है। तो ये देखो, मैंने पीछे की साइड भी कपड़ा इसमें अटैच किया है और सिलाइयाँ भी लगा ली हैं मैंने। अब इसकी आपको मैं लंबाई और चौड़ाई बता दूंगी। पीस की लंबाई है पंद्रह इंची की और चौड़ाई है सत्रह इंची की। तो इस तरीके से आपको दोनों पीस बराबर के ही लेने हैं। तो एक पीस को मैं साइड से रख दूंगी। अब ये मैंने एक बार फोल्ड कर लिया है पीस को। फोल्ड करने के बाद देखो हम निशान लगाएं खुली साइड से चार इंची पे निशान लगा रही हूँ मैं। ये मैंने चार इंची पे निशान लगा लिया है। अब यहाँ से हम लंबाई का निशान लगाएंगे तीन इंची पे। अब यहाँ से मैं दो इंची का, देखो जो चार इंची का निशान लगाया था वहाँ से मैं दो इंची का निशान लगा रही हूँ मैं। अभी नीचे की साइड हम लंबाई का निशान लगा रहे हैं तीन इंची पे। अब जो मैंने निशान लगाए हैं वहाँ पे देखो मैं सेप दूंगी इस तरीके से। यहाँ पे मैंने गुलाई की सेप दी है और यहाँ पे भी मैं गुलाई की सेप दूंगी। इस तरीके से सेप देनी है इसमें। अब इसकी हमें cutting कर देनी है। तो cutting मैंने कर ली है। यहाँ पे हमें पॉकेट डालनी है इसमें, तो हम निशान लगाएंगे पॉकेट का। तो देखो जहाँ से मैंने ऊपर की साइड से पाँच इंची का निशान लगाऊंगी। इस निशान को बिल्कुल सीधा कर दूंगी। दोनों साइड से मैं पाँच पाँच इंची पे नाप लूँगी। ये देखो मैंने निशान लगा लिया है। अब इसकी मैं cutting करूंगी। cutting मैंने कर ली है। अब इसमें हमें चैन अटैच करनी है, तो इसके बराबर की हम चैन ले लेंगे। अब यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे पहले कॉर्नर पे। तो ये देखो चैन पे मैंने सिलाई लगा ली है। अब इसमें हम टॉप सिलाई लगाएंगे। टॉप सिलाई भी मैंने लगा ली है। अब जो पीस cutting किया था इसको भी अटैच कर लेंगे हम। ये देखो ये पीस पे भी मैंने सिलाई लगा ली है। अब इस पे भी हम टॉप सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखो टॉप सिलाई भी लगा ली है। इसमें अब हम लॉक डालेंगे। तो लॉक भी मैंने डाल लिया है। अब पीछे की साइड हमें पॉकेट बनानी है, तो हमें कपड़ा अटैच करना है इसमें। तो देखो अंदर की साइड मैंने कपड़ा फोल्ड कर दिया है और पूरे चारों कॉर्नर पे हम सिलाई लगा देंगे।
तो ये देखो मैंने सिलाई लगा ली है, जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसकी मैंने cutting कर दी है। अब सेम तरीके से इस पीस की भी हम cutting कर लेंगे। तो ये देखो cutting मैं कर रही हूँ, cutting हमने दोनों पीसों की सेम तरीके से कर ली है। अब इसकी हमें छोटी पॉकेट डालनी है इसमें, तो बीच में निशान लगाएंगे हम। तो देखो यहाँ पे मैं निशान लगा रही हूँ ढाई इंची पे, ढाई इंची पे निशान लगा लिया है मैंने। अब यहाँ पे हम लंबाई का निशान लगाएंगे तीन इंची पे, और दोनों साइड पे इसी तरीके से निशान लगा लेंगे तीन तीन इंची पे ही। अब जैसे मैंने ये निशान लगाया है वैसे इसकी अब मैं cutting कर दूंगी। तो ये देखो cutting मैंने कर ली है। अब यहाँ पे हम तिरछा निशान लगा लेंगे। जैसे मैं निशान लगा रही हूँ तिरछे, वैसे इसको cutting करना है हमें। तो ये देखो cutting कर ले कर लूँगी इन कॉर्नर की। ये देखो कॉर्नर मैंने cutting कर लिए हैं। अब इसी के बराबर की हमें एक्स्ट्रा चैन चाहिए, बराबर की नहीं लेनी है, थोड़ी इसमें अंदर दबानी है इसे। तो देखो चैन को हमें इस तरीके से अटैच करना है इसमें। तो एक साइड मैंने सिलाई लगा ली है, इस पर भी हम टॉप सिलाई लगा लेंगे पहले। तो ये देखो टॉप सिलाई लगा रही हूँ मैं। एक साइड तो हमने चैन अटैच कर ली है, अब दूसरी साइड भी हम चैन अटैच इस तरीके से करेंगे। देखो ये मैंने अंदर की साइड निकाल ली है चैन को। अब यहाँ पे मैं सिलाई लगा दूंगी। तो ये देखो सिलाई मैंने लगा ली है। अब इस पर हम टॉप सिलाई लगाएंगे। पहले इसमें लॉक डाल लेंगे हम। तो लॉक को मैंने इसमें डाल लिया है। अब ये कॉर्नर जो हमने cutting किए थे उसके अंदर की साइड फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। तो ये देखो कॉर्नर पे सिलाई लगा रही हूँ मैं, पूरे पे टॉप सिलाई हमने लगा ली है। अब यहाँ पे हमें कपड़ा अटैच करना है, हमें छोटी पॉकेट बनानी है तो मैंने कपड़ा छोटा ही लिया है। तो यहाँ पे हमें पूरे चारों ओर से सिलाई लगा देनी है। सिलाई हमने लगा ली है तो हमारी पॉकेट इसमें बन के रेडी हो चुकी है।
अब यहाँ पे देखो मैंने तनी बना के रेडी कर ली थी। अब इनकी भी आपको लंबाई चौड़ाई बता दूँगी मैं। एक इंची की चौड़ाई है, लंबाई बाईस इंची की है। अब ये हमें देखो यहाँ पे अटैच करनी है बिल्कुल बीचा बीच में, दोनों साइड से मैंने थोड़ा थोड़ा गैप रखा है। तो ये देखो तनी मैंने अटैच कर ली है। अब ये ऊपर की साइड के दो पीस बनाए थे मैंने, इसमें हमें चैन अटैच करनी है। तो सात इंची की चौड़ाई है और सत्रह इंची की लंबाई है, दोनों पीस सेम बराबर के हैं। तो देखो उन्हें अटैच कैसे करना है, पहले हमें आपको बता दे रही हूँ, इस तरीके से रखना है। अब यहाँ से हमें सिलाई लगानी है इस तरीके से, जैसे मैं आपको बता रही हूँ मैं। तो सिलाई तो मैंने लगा ली है, अब इसकी मैं cutting कर दूँगी। cutting मैंने कर ली है और देखो इसमें मैंने कट भी लगाए हैं, अब इसे हम सीधा कर लेंगे। तो इस तरीके से हमें दोनों पीस रेडी करने हैं। अब इस पर मैं टॉप सिलाई लगा लूँगी। तो ये देखो मैंने टॉप सिलाई लगा ली है, दोनों पीस मैंने सेम तरीके से रेडी कर लिए हैं। अब इसमें हम चैन अटैच करेंगे, तो इसके बराबर की मैं चैन cutting कर लूँगी। तो ये देखो इसके बराबर की मैंने चैन ले ली है। अब इस पर हम सिलाई लगाएंगे। तो ये देखो सिलाई मैंने लगा ली है। अब हमें टॉप सिलाई लगा लेनी है। इस पर मैंने टॉप सिलाई लगा ली है। अब जो दूसरा वाला पीस था वो मेरा रेडी हो चुका है। इसको भी मैं ऐसे ही अटैच कर दूंगी इसमें। इस पर भी टॉप सिलाई लगा के कॉर्नर से रेडी कर लूँगी। तो देखो सिलाई लगा ली है। अब हम इस पर टॉप सिलाई लगाएंगे। सिलाई मैंने लगा ली है। इसमें हम पहले लॉक डाल लेंगे। अब तो लॉक मैंने डाल लिया है। अब इसको तो हम थोड़ा साइड से रख देंगे। इसकी साइड है हमारी, उसकी लंबाई चौड़ाई बता दूंगी मैं आपको। इसकी चौड़ाई है छः इंची की और लंबाई है इसकी लंबाई है इसकी उनतालीस इंची की। तो देखो अब आपको अटैच कैसे करना है मैं आपको बताऊंगी। तो ये देखो मैंने पीस ले लिया है। इसको हमें इस तरीके से उल्टा रखना है और यहाँ पे हमें सिलाई लगा देनी है। तो ये देखो सिलाई मैंने लगा ली है। अब इसे हमें इस तरीके से मोड़ के और पूरी साइड को हमें इसी तरीके से सिलना है।
तो ये देखो मैं सिलाई लग के आपको दिखा रही हूँ मैं। इस तरीके से देखो आपको पूरे पे सिलाई लगानी है। तो सिलाई मैंने लगा ली है, आपको दिखा रही हूँ सिलाई किस तरीके से मैंने लगाई है। और दूसरे वाले पीस को भी हम ऐसे ही अटैच करेंगे। तो ये देखो इस तरीके से पूरे पे हम सिलाई लगा लेंगे। तो सिलाई हमने लगा ली है। अब मैं आपको ये बैग हैंड बैग सीधा करके दिखाऊंगी। तो ये मैं सीधा कर रही हूँ मैं। तो देखो कितना अच्छा हमारा हैंड बैग बना है। तो आपको देखो पॉकेट है हमारी बाहर वाली और ये ऊपर की साइड है। अब देखो पीछे वाली पॉकेट भी मैं आपको दिखा दूंगी, छोटी सी है। बहुत अच्छा हमारा हैंडबैग बना है। आप बना के देखना और कमेंट में बताना आपको कैसा लगा। आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you.